संक्षिप्त
कोई कोई विषय नहीं है यार।
जिस तरह की जिस तरह की जिस तरह की जानकारी मिल रही है।
कोई विषय नहीं है।
प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री योगी जी की ज़ीरो टॉलरेंस की नीति है और उसके तहत अगर विभाग में कोई अनियमितताएं हैं तो सरकार ठोस कदम उठाएगी।
नमस्कार, मैं हूं पंकज झा और हाजिर हूं मैं आपके शो ऑफ द रिकॉर्ड में। लंबे अरसे बाद आपसे जुड़ रहा हूं और वजह कुछ ऐसी हो भी गई है यूपी में। यूपी में इस्तीफे की पेशकश और तबादले को लेकर सियासी हंगामा मचा हुआ है। बात लखनऊ से लेकर दिल्ली तक पहुंच गई है। एक बात और बताते चलता हूं, राजनीति में यानी politics में ना टाइमिंग का बड़ा रोल होता है। टाइमिंग से ही सारा खेल खराब भी हो जाता है और खेल बन भी जाता है। चलिए, जिन किरदारों की चर्चा हो रही है उनके बारे में बारी-बारी से और उसके पीछे के सियासी खेल को हम समझेंगे और आपको समझाएंगे भी, और उसके बाद हम आपसे ये अपेक्षा भी करेंगे कि आप भी अपनी राय ज़रूर रखिएगा। मामला सबसे पहले dinesh khatik का आता है। अब खटीक साहब कौन हैं? मेरठ के हैं, दूसरी बार विधायक चुने गए हैं हस्तिनापुर से, और जल शक्ति जिसे सिंचाई मोटे तौर पर आप समझिए सिंचाई विभाग, उसमें वे जूनियर मंत्री हैं यानी राज्य मंत्री हैं। कोई पहली बार मंत्री नहीं बने। योगी पार्ट वन में भी ये करीब सात आठ महीनों तक इसी विभाग में राज्य मंत्री थे। अब जैसा मैंने कहा ना कि टाइमिंग का बड़ा रोल होता है, अब वो कैसे समझिए जरा इसे। मंगलवार को लखनऊ में लोक भवन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मंत्री परिषद की बैठक ले रहे थे। मंत्री परिषद और कैबिनेट में फर्क होता है। मंत्री परिषद में राज्य मंत्री भी पहुंच जाते हैं, स्वतंत्र प्रभार के उपमंत्री भी, सारे लोग होते हैं, सभी मंत्री होते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहा जाता है। जब मुख्यमंत्री योगी ना yogi adityanath इस बैठक को ले रहे थे लोक भवन में, उसी वक्त dinesh khatik इस्तीफे की चिट्ठी तैयार करवा रहे थे। वो चिट्ठी भी हम आपको दिखाएंगे और उसकी मुख्य बातों को सिलसिलेवार तरीके से समझाएंगे। अब आप भी जानते हैं, आप में से बहुतों को ये पता है कि अगर कोई मंत्री इस्तीफा देता है तो किसको भेजता है? वो सबसे पहले या तो राज्यपाल को भेजता है, राजभवन जाता है, या फिर अपने बॉस, सुपर बॉस यानी कौन हुआ, मुख्यमंत्री, तो मुख्यमंत्री को भेजता है। कुछ ऐसे भी मौके रहे जब वो अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को भेज देते हैं। तो इस नाते dinesh khatik को चिट्ठी भेजनी चाहिए थी राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के पास, या फिर CM Yogi adityanath के पास, या फिर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के पास। लेकिन खटीक ने बड़ी चतुराई से दो पन्नों की चिट्ठी भेजी किसको? amit shah को, जो केंद्रीय गृह मंत्री हैं। अब जरा मैं इस चिट्ठी में दो चार बातें जो हैं और जो कही गई हैं उनको मैं आपसे साझा करता हूं। तीन बड़ी बातें उस चिट्ठी में हैं। दो पन्नों की ये चिट्ठी है, उन्नीस तारीख को लिखी गई है। जिस वक्त ये बैठक हो रही थी उसी वक्त चिट्ठी टाइप हो रही थी। उस बैठक में dinesh khatik को भी बतौर मंत्री मौजूद रहना था, लेकिन वो नहीं गए, जानबूझकर नहीं गए।
इस चिट्ठी में उन्होंने मोटे तौर पर यह कहा है कि उनकी बात नहीं सुनी जाती है। उन्होंने जिक्र किया है कि, कि एक अधिकारी से उन्होंने तबादलों के लिस्ट मांगी, पर उन्होंने उनकी बात फ़ोन पर सुनी नहीं, बात बीच में ही खत्म हो गई। फिर उन्होंने कहा कि विभाग में भ्रष्टाचार है, यानी ये जो सिंचाई विभाग है उसमें भ्रष्टाचार है। तीसरी बड़ी बात उन्होंने कही कि काम का बंटवारा नहीं हुआ। अब जब कैबिनेट मंत्री होता है और मंत्री होता है तो उसमें विभागों का बंटवारा होता है कि फलाना काम ये देखेंगे, फलाना काम ये देखेंगे। आखिर में वो लिखते हैं, सबसे बड़ा बहाना जो उन्होंने बनाया है कि वो दलित हैं और दलित होने के नाते उनके साथ ये सब हो रहा है, उनके साथ उनकी उपेक्षा हो रही है। और चूंकि वो उन्होंने लिखते हैं कि राज्य मंत्री के रूप में मेरा कार्य करना दलित समाज के लिए बेकार है, इन्हीं सब बातों से आहत होकर मैं अपने पत्र से त्यागपत्र दे रहा हूं, dinesh khatik राज्य मंत्री। तो आखिर में उनकी वो सियासी चाल सामने आ गई। बात वो कर रहे थे अधिकारियों की मनमानी की, तबादलों को लेकर, विभाग में जारी भ्रष्टाचार को लेकर, और अंत में दलित नेता के कि दलित समाज का मैं कुछ कर नहीं पा रहा। पर वो ये बताना और समझाना भूल गए कि दलित व्यक्ति होने के नाते, दलित विधायक होने के नाते ही मंत्रिमंडल में उन्हें जगह मिली कि पश्चिम में दलितों के वो नेता हैं और इसीलिए उनको मंत्रिमंडल में जगह मिली। तब तक तो ठीक था, अब सब खराब है। मंत्रिमंडल की बैठक में वो नहीं मौजूद रहे। चिट्ठी उन्होंने amit shah को लिखी, ना तो वो yogi adityanath के पास गए, ना उनसे ये बात कही। हालांकि उन्होंने इसमें कहा कि उन्होंने सारी बातें अपने सभी ऊपर के लोगों को बताई हैं। और उसके बाद वो मेरठ चले आए और उनका एक छोटा सा बयान भी आया है। जब मीडिया वालों ने उन्हें घेरा तो उन्होंने कहा मुझे कुछ नहीं पता, चिट्ठी आपने लिखी और जनाब आपको ही नहीं पता। तो टाइमिंग का खेल है। अब दूसरी कहानी मैं आपको बताता हूं, वो हैं Jitin Prasad, जो किरदार दूसरे हैं। Jitin Prasad लंबे समय तक कांग्रेस में रहे, केंद्र में मंत्री रहे, गांधी नेहरू परिवार के करीबी माने जाते हैं। Jitin Prasad पिछले विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आ गए, पिछली सरकार में भी मंत्री थे। इस बार उनको एक बड़ा महत्वपूर्ण विभाग मिल गया। जब मंत्रिमंडल में विभागों का बंटवारा हुआ तो किसी को यकीन ही नहीं हुआ कि Jitin Prasad को पीडब्ल्यूडी विभाग मिल सकता है, पर उन्हें यह मिला। याद करिए, पिछले मंत्रिमंडल में योगी पार्ट वन में यह विभाग डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का था। akhilesh yadav की सरकार में यह विभाग सबसे पावरफुल मंत्री जो होते थे उनके चाचा शिवपाल यादव के पास होता था। यानी एक बहुत बड़ा विभाग है और Jitin Prasad को मिल गया। और इस बात से कई लोगों को हैरानी भी हुई। और चूंकि वे कांग्रेस छोड़कर आए हैं तो बीजेपी के पुराने नेता तो और भी हैरान परेशान थे कि भाई हमें नहीं मिला और ये इनको ये मिल गया। और ये विभाग मलाईदार विभाग माना जाता है, कहा जाता है इसमें पैसे का खूब खेल होता है।
अब हुआ यूं कि इस विभाग में उनके प्रमुख सचिव हैं नरेंद्र भूषण, जो कुछ दिनों पहले तक ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी के सीईओ थे। उनके खिलाफ भी जांच चल रही है। ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी के जब सीईओ थे तो कुछ गड़बड़ियां हुई, इस तरह के आरोप लग रहे हैं, उसकी जांच हो रही है, मामला अलग है। Jitin Prasad ने कहा कि उनको बिना राय में लिए ही पीडब्ल्यूडी विभाग में इंजीनियरों के ट्रांसफर हो गए। तो मुख्यमंत्री आदित्यनाथ ने क्या किया कि तीन सीनियर आईएएस, आईएएस अधिकारियों की एक कमेटी बना दी कि चलो इसकी जांच कर लें। अब ये जांच की आंच खुद Jitin Prasad तक पहुंचने लगी है। हुआ यूं कि जिसको लेकर वो दिल्ली से गए थे, अनिल पांडे को लखनऊ लेकर आए, वो सचिवालय सेवा दिल्ली में है, उनको ओएसडी बनाया, उसी ओएसडी को सस्पेंड कर दिया गया है पांडे को, उनके खिलाफ विजिलेंस जांच भी बिठा दी गई है। अब एक तरीके से पांडे के खिलाफ जो जांच हो रही है उसकी आंच और छवि खराब हो रही है किसकी, तो Jitin Prasad की। बात कहां से शुरू हुई और कहां तक पहुंच गई। तीसरे जो किरदार हैं उनका नाम brajesh pathak है। खुलेआम उन्होंने चिट्ठी लिखी थी। सब, सबसे पहले उन्होंने ही चिट्ठी लिखी थी कि डॉक्टरों के और नर्सों के जो तबादले हुए उससे पूछे बिना। अब यहाँ भी टाइमिंग का खेल है। मैं कह रहा हूँ कि टाइमिंग का खेल कुछ यूं है कि जब वो हैदराबाद में बीजेपी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी में थे तभी इंजीनियरों के ट्रांसफ़र, डॉक्टरों के ट्रांसफ़र हो गए। जब वो लौट कर लखनऊ आए तो उन्होंने चिट्ठी बम फोड़ दिया और अपने additional chief secretary Amit Mohan Prasad से उन्होंने पूछ लिया कि डॉक्टरों के तबादले हुए तो किस आधार पर हुए, मुझे इसकी पूरी लिस्ट भेज दीजिए। अब इसमें कुछ हुआ तो नहीं है। अब जैसे मैं टाइमिंग की बात कर रहा हूं politics में, यही बात Jitin Prasad की भी है। कल जब मंत्रिमंडल की बैठक चल रही थी तब yogi adityanath एक बात और कह रहे थे उस बैठक में कि आपके जो अपने निजी स्टाफ है ना, उन पर भी मॉनिटरिंग करिए, वो क्या करते हैं नहीं करते हैं इसका ध्यान रखिए। कहीं ना कहीं बातों ही बातों में वो Jitin Prasad की तरफ इशारा कर रहे थे। होता यूं है, यूपी में सालाना बड़े पैमाने पर तबादले होते हैं, उसके लिए डेडलाइन होती है 30 जून। अब उसमें मंत्री चाहता है, उसके पास दबाव होता है बहुत सारे विधायकों का, सांसदों का, पार्टी के नेताओं का कि भाई मेरे वाले का ट्रांसफ़र कर दो, मेरे वाले का कर दो, मेरा फलाना ये है, बहुत सारे होते हैं। और yogi adityanath ने भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस बना रखा है। उसके चक्कर में क्या हो रहा है कि कई विभागों में इस तरह की शिकायतें आ रही हैं कि विभाग का जो हेड है, चाहे वो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी हो या प्रिंसिपल सेक्रेटरी हो या फिर किसी दूसरे रैंक का अधिकारी हो, सेक्रेटरी ही क्यों ना, उनमें और मंत्रियों में नहीं बन रही है इन्हीं तबादलों को लेकर। स्वास्थ्य विभाग में ही ऐसा हुआ, पीडब्ल्यूडी विभाग में हुआ और साथ ही विभाग जो है वो जल शक्ति विभाग में हुआ। अब जब मैं बात कर रहा हूँ politics में टाइमिंग की, तो देखिए कल जब लखनऊ में लोक भवन में कैबिनेट की बैठक हो रही थी, उसी वक्त डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जो हैं वो दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिल रहे थे। तो पिछले 24-48 घंटों में यूपी में बहुत कुछ हो रहा है।
अब जो राजनीति को समझते हैं वो ये जानते होंगे कि जब चिट्ठी लिखी जा रही है इस्तीफे की सीधे अमित शाह को, और ये चिट्ठी होनी चाहिए थी किसके नाम, वो होनी चाहिए थी योगी आदित्यनाथ के नाम। बहुत कुछ कहा नहीं जाता है, लेकिन समझने वाले समझ जाते हैं कि इसके पीछे क्या चल रहा है। अचानक से ऐसा लगने लगा है और ऐसा कहा जाने लगा है कि यूपी में मंत्रियों की नहीं चलती है। मैं हाल में लखनऊ था और एक कैबिनेट मंत्री के यहाँ पहुंचा। एक छोटी सी कहानी, उससे कहानी समझने में आपको आसानी होगी। तो मंत्री के पास पहुंचा, मंत्री के एक बहुत करीबी नेता हैं, वो भारतीय जनता युवा मोर्चा के हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई जितने दिन से हम इन मंत्री जी के साथ काम कर रहे हैं पार्टी में, उससे बेहतर होता कि किसी में एक आईएएस अधिकारी की सेवा कर रहा था, उनका करीबी होता तो शायद मेरा काम हो जाता। मतलब उनके कहने का मतलब ये था कि मंत्रियों की कोई नहीं सुन रहा है, अधिकारी ही हैं जो सब कुछ कर रहे हैं। तमाम तरह की बातें कही जा रही है। दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि मंत्री अपनी मनमानी करना चाहते हैं। अधिकारियों के बरक्स कहा जा रहा है कि अधिकारी मंत्रियों के नहीं सुनते हैं। बिजली विभाग में एक आईएएस अधिकारी हैं एम देवराज, उनके बारे में कहा जाता है कि वो अपने मंत्री की नहीं सुनते हैं, उनका नाम विभाग में अब देवराज नहीं यमराज कहा जाने लगा है। पर कुल मिला के इन सब के पीछे एक सियासी खेल भी है और उस सियासी खेल को मेरी बातों से ही आपने समझने की कोशिश की होगी। और मुझे लगता है कि दिल्ली और लखनऊ पार्टी के नेतृत्व जो है वो लखनऊ का है और दिल्ली का है, इन दोनों में सामंजस्य अगर नहीं बैठा तो आने वाले दिनों में योगी मंत्रिमंडल में गाहे बगाहे इस तरह के छोटे-छोटे पटाखे फूटते रहेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। हाँ, इस बात को आप थोड़ा सा हर चीज़ छिलका छुड़ाकर कहना ज़रूरी नहीं होता है। आप मेरी बात को समझ रहे होंगे, अगर आप समझ रहे होंगे तो क्या समझा है ये आप मुझे ज़रूर बताइएगा। आज की ऑफ द रिकॉर्ड में बस इतना ही।